आमाद्मी पार्टे की मुश्किले बढ़ती नजर आ लिए आमाद्मी पार्टे के सांसद और सेम अर्विंद केश्डिवाल के राइट एंड कहे जाने वाले संजे सिंग को ईडी ने गिरफतार कर लिया है दरसल एडी ने शराब घोटाले के आरोप में 10 गंटे तक चली चापे मारी और लंबी पूश्काश के बाद संजे सिंग को गिरफतार कर लिया एडी ने संजे सिंग के घर से कई दस्तावेज भी जटते हैं संजे सिंग आपके बड़े नेता है और उनकी गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी की टेंशन बढ़ दी है चले जानते हैं आकिर क्यों हुई संजे सिंग की गिरफतारी और क्या है दिल्ली शराब होई दरसाब सन्जे सिंग घोटाले के आरोप में गिरफ्तार हुए आपके पहले नेता नहीं इससे पहले भी दो बड़े नेता गिरफ्तार होचुके हैं पतादे की सबसे पहले मही 2022 में मनी लॉंडरिंग केस में सतेंद्र जैन की ग्रफतारी हुई और इसके बाद परवरी 2023 में मनी सिसोधिया को शराब गोटाले में पहले CBI और अब 4 अक्टूबर 2023 को संजे सिंग को शराब गोटाले में ED ने ग्रफतार कर लिया है आपको तादे के मनी सिसोधिया की ग्रफतारी के बाद संजे सिंग की आमादमी पार्टी में अर्विन केजडिवाल के बाद दूसरे बड़े नेता थे संजे सिंग आमादमी पार्टी की Politics Affairs Committee के सदस्य होने के साथ ही पार्टी के रास्टिय प्रवक्ता भी है इसके अलावा उत्रपदेश बिहार में पार्टी की कमान भी उनी के पास है सुनावी राज्यों के अलाव पूर्वतर और देश के दूसरे राज्यों में संगठर निर्माण में वो संदेप पाठक के साथ महत और भूमिका में है विपक्षी दलो के इंडिया गटबंदन में आम आदमी पार्टी का चहरा और तालमेल रखने के जिम्मेदारी भी उनी के पास है दरसल एड की चार्स्टेट के मताबिक दिल्ली शराभ खोटाले में एक आड़ोपी है ंडिनेश अरोडा जो भात में सरकारी गवा बन गया आरोपी दिनेश अरोडा के बयान के मताबिक आरोप है कि संजे सिंग के कहने पर ही उसने दिल्ली के चनावों से पहले आमादमी पार्टी के लिए फंट रेजिंग प्रोग्राम यानी चंदा जुटाने वाला एक कारेक्रम आयुजित किया था एडी के मताबिक आरोपी दिनेश अरोडा ने संजे सिंग के कहने पर पार्टी के लिए 32 लाग का चंदा एकठा गया था जिसका चैक मनेश सोगिया को स्वपा गया था एडी के मताबिक आरोफ है कि दिनेश अरोडा ने संजे सिंग के जर्य ही अर्विन केश्जवाल और मनोसिसोदिया से मुलाकात भी की थी संजी सिंग की गरफतारे के बाद सीम अर्वित्म केज़िवाल उनके घर पहुंचे इसके बाद उनोंने कहा कि संजी सिंग शेर है सीम ने कहा कि आम आदमी पार्टी एक कटर इमांदार पार्टी है बेइमान हो जाएं तो समस्याएं खतम हो जाएं कटर इमानदार हैं इसलिए समस्या है इन लोगों के पास इमानदारी का काउंटर नहीं है इन्होंने हमें बदनाम किया कभी कहते है कि हिजडिवाल ने स्कूल बिजली पानी सड़क गोटाले में पैसे काई इनने मेरे कलाव बस्टचार में कुछ नहीं में शराब गोटाले में हजार से जादा रेड हुई रेड में अब तक चमनी तक नहीं में वहीं आपको अतादे कि गिरफतारी के बाद संजे सिंग ने भी एक वीडियो जारी किया है इसमें उन्होंने कहा है कि मरना मंजूर है डरना नहीं वहीं संजे सिंग की गिरफतारी पर सांसद रागर चड़्डा ने कहा लगबग पिछले 15 महिनों से बीजेपी आपकार करताओ पर शराब गोटाले का आरोप लगा रही है पुश लोगों को गिरफतार करने के बाद जांच के बहाने हजार जगों पर छापे मारी भी खुए किसी भी एजेंसी को एक पैसा तक नहीं मिला उन्हें कोई सबूत नहीं मिला क्योंकि जब कोई घुटाला ही नहीं हुआ है तो क्या मिलेगा चले अब जानते हैं क्या है दिल्ली आपकारी नीती दिल्ली में पुरानी आपकारी नीती के तहत L1 और L10 लाइसेंस रीटेल वेंडर को दिया जाता था 17 नुवंबर 2021 को शराप के लिए नई आपकारी नीती लागू होने तक 849 शराप की दुकाने थी इन में से 60% दुकाने सरकारी और 40 नीजी थी नई नीती के तहत दिल्ली में शराप की सरकारी दुकानों को बंद कर दिया गया नई नीती को लागू करने के लिए दिल्ली को 32 जोन में बाटा गया था हर जोन में सताई शराप की दुकाने थी इन दुकानों का मालिकाना हक जोन को जारी किये गए लाइसेंस के तहत ही दिया गया था हर वार्ड में दो से तीन वेंडर को शराब बेचने की अनुमती भी थी वहीं संजी सिंग की गिरफ्तारी के बाद से आमाद्मी पार्टी के मुश्कले बड़ती नजर आ रही है संजी सिंग की गिरफ्तारी आमाद्मी पार्टी के लिए एक बड़ी चुनोती घड़ी हो गई है सांसत की गिरफतारे के बाद आमाद्वी पार्टी बीजेपी काराले के सामने लगातार धर्णा प्रदेशन करे ले खिलाल के लिए इतना ही नमस्कार